आज विश्य हेपेटाइटिस दिवस हम सब के लिए संकल्ब का दिवस है दिश की सबसे सरवच लोगतान तिक संस्ता संसद और उसकी प्रशिशन संस्तान आईल बीएस दिश के अन्य विशेशक चिकिसक जनपतिती सामाजिक कारे करता दिश में चिकिसा के शित में काम करने वाले सब लोगों के लिए आज ये संकल्ब का पर्व है कि हमें 2030 तक इस दिश के अंदर हैपेटाइट टीस को वाइरल को समाप्त करना है डॉक्टर रैस के सरीन जी ने अपना जीवन इसके लिए समर्पन किया है और उन्होंने डिटेल में जो बात बताईए साधारन भाषा में बताईए सदर भाषा में बताईए हम इस बातों को लेकर हमारे जनपतिती जो 130 करोड़ लोगों जनता का जनपतित करते हैं हमारी नेतिक जिम्मेदारी बन जाती है कि हम हमारे शित्र की जनता को सस्त रखें और सस्त रखने के लिए जो जो भी विश्र के अंदर देश के अंदर जो बिमारिया है उन बिमारियों के बारे में जानकारी दें एक जनांदोलन बनाएं जनता तक संदेश पहुचाएं ताकि इस देश के अंदर हम हैपेटाइस भी सी को समाप्त कर सकें और ये हमारे सामुईक प्रयासों से संबह हो सकता है जब देश की सभी लोगतांति संस्ता हैं चाहे पंचायत हो नगरपाली का हो विधान सबह हैं लोग सबह हो और उसके साथ सामाजी काम करने वाले शित्त के लोग इस संकल्ब के साथ निकलेंगे तो भारत ने बड़ी बड़ी वेश्चिक महामारी बिमारी को हमने इसी संकल्ब के साथ इसी सामुईक्ता के साथ पराजित किया है दुनिया ने भारत की संकल शप्ति को देखा है सामुइक्ता की तागत को देखा है मुझे आशा है कि हम सब यहां बेटकर जो डाक्टर सरीन साब ने बताया उसको सरल सहज भाषा के अंदर अपने अपने शित्र के अंदर अवेर्नेस केम्प लगाएं और यह हमारी नेतिक जिम्मेदारी भी है हमारा संकल भी है सरकार ने भी इस पर कई सारे कदम उठाये हैपटाइस भी के टीकों के बारे में लोगों को जानकारी नहीं है उसकी जानकारी हम ठीक से पहुँचाएं और उस हैपटाइस को रोकने spiral को रोकने के लिए जो जो मेजर अपनान है जो डॉक्टर सरीन ने बताएं उस मेजर को हम किस तरीके से स्वास्थ के अंदर बीमारियों फेलने के कारण अब समय आया कि बीमारी के बाद डॉक्टर जाएं इसके पहले हम बीमारी होने के कारणों पर हमें research करना होगा उस पर करनी होगी और देश की जनता को बीमारी होने के कारणों की जानकारी देंगे तो हम ज़्यादा अपने शित्की जनता को सस रख पाएंगे और इसलिए इस देश की एक सो तीस करोड जनता को सस रखना हमारी जिम्मदारी है हमारा संकल्प है इसलिए मैं सभी जन पतिनते उस हेपेटाइस वाइरल को समात करेंगे आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद या पधानने के लिए